असलाम अलेकुम नाज़रेन क्या हाल हैं सबके उमीद है कि सब मेरे प्यारे प्यारे नाज़रेन खुश्बाश होंगे अपने गरों में ओके आज हम सिंपल सुजी का हलवा बना रहे हैं चले बनाना शुरू करते हैं इसमें हमें चाहिए तीन कंपानी एक हम कप की मेयरमेंट रखेंगे उसी से सारा करेंगे मेयरमेंट होना ज़रूरी है यानि यह हमने तीन कप पानी लिया है तो इसके लिए हम एक कप लेंगे सुजी यह एक कप हम लेंगे यह हमने आपके तीन कप पानी लिया है और इसमें डालेंगे हम डेल कप आप चाहें त वरना डेल कप चीनी ड़ेगे टीक नेकिन यहां हमने एक कप तक्रीबन भार के लिए हैं यह हम आदे से थोड़ से ज्यादा कप लेंगे ओईल यादे सी घी ले लें ज्यादा बितर है मेरे पास ओईल था और यह हम लेंगे किशमिश किशमिश लेंगे और काजू और बदाम और यह गिरी है और यह तीन हैं अलाइची हैं यह हमने कोट लियां यह मारा थोड़ा से जर्दा कलर आएगा इसमें तो बहुत ही मज़े का यह हम जल्दी से बनने वाली रसिपी है मेठा खाने को दिल करें तो दस मिन्ट में यह हलवा त्यार हो जाता है चले हैं हम शुरू करते हैं फ्लेम अन करेंगे इसका इसके अंदर हम डालेंगे तीन कप पानी सुझी के लिए अगर एक कप सुझी है तो हमें तीन गुना पानी लेना पड़ेगा ज्यादा क्यूंकि सुझी फूलती है और पानी जल्दी से ब्सॉर्व करती है को अब हम डालेंगे इसमें चीणी साध्य हम डाल दिये इसमें लयची इससे बहुत इच्छी इसकी खुश्भु आएगी अब हम इसमों डालेंगे जर्दा कलर्डर यह हम इसमा डालेंगे जर्दा कलर siblings के लार को दो हुख्स 경우에는 अब हमने इसको यहां चाशनी नहीं बनानी है बस इतना बनाना है कि अच्छा सा इसको उबाला आज़े दूसरी तरफ हम लाजेंगे डखेंगे फ्राइपे इसमें हमें डाला एक टेबल स्पून और अब इसमें डाल देंगे बदाओं इनको हरका सा इसमें साथे कर लेंगे यह डालेंगे काजू किश्मिश नहीं डालेंगे क्यूंकि वह भूल जाती है एकदम किश्मिश यह मारे गए काजू और यह डादेंगे हम गिरी थोड़ा सा हम इसको इसका दूर करने के दरा अच्छा है इसका रोस्ट करेंगे तरा मज़े का जाइका हो जाता है हल्वे का जाहिए यह जादा फूर्फ यह जाज दौर्फ यह जाज नहीं हो रही है त्यार बस यह उबलने लग जाएगी तो हम इसको बंद करते हूं रहें ज्यादाने पार्टब्स्ट पकाना हमने इसको हमारे पास नाजरीन ये बने थे ड्राइफ रूट आपके पस जो भी हो आप डाल के तो अपना हलबा तयार कर सकते हैं मेरे पास इसो कित काजू, बदाम और गरी थे और किशमेश आप इसमें क्रोट भी डाल सकते हैं अब हम दर्मयान ये आच पर रखें कर रहें इसमें डालेंगे आईल खुड़ा गरम हाने रखेंगा आईल तो हम इसमें डाल देंगे सुची ये हमारा आईल हो रहा गराँ अब हम इसमें डालेंगे एक कप सुची अब हम स्लो आँच पे इसको करेंगे ब्राउन हलका ब्राउन आँच तेज नहीं करेंगे बहुत जल्दी ये जलने लग जाती है पांच मिन्ट हम इसको स्लो आँच पे गुर्डन ब्राउन करेंगे हल्वे की सबसे अहम बात ये है कि सुची को हम सही तरह ब्राउन करें जितना हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे उतना हमारा हल्वा अच्छा दाने तार त्यार होगा सुची हमारे होगी है गोल्डन ब्राउन बहुत अच्छी थी अब हम इसमें डालेंगे चाशनी झालेंगे ये झालेंगे उतना हम हमने इसको अच्छी तरह ला लिया है ताकि इसके अंदर गुठलिया ना मैंने अब यह सूजी बहुत जंदी फूल लेगी हलकी आज़ पे हम इसको पकाएंगे यह देखे नजरीन अब यह हमारा हलबा हो रहा है गड़ है अब हम इसमें डालेंगे ड्राइफ रूट किष्मी तरह लेंगे एक टिबस्पून हमने इसमें ओयल होता है लेकिन इसके लिए देसीगी जो वह बेहतरीन है मेरे पास इसमें देसीगी नहीं है फोड़ा समें इसको और पकाएंगे अफिर देशाओट करके आपको दिखाते है हल्वा मरा हो गया त्यार अब हम फ्लेम ओफ कर देंगे इसका और इसको निकालते हैं यह हमारा हो गया हल्वा डीशाओट बहुत ही मज़े का जाइका है बहुत मुनासिव इसके है जीनी इसमें मिठास नाजरीन मेरी वीडियो आप लोगों को बसानता है तो दूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों को फैमिली में फैमिली ग्रूप्स में शेयर करें और एक और जूरी बात कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो कुमेंट्स करना न भूले कुमेंट्स करेंगे तो मुझे पता चलेगा कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है कि नहीं ओके फिर मिलते हैं एक नहीं रसिपी के साथ अला आफिस अपना बहुत सारा क्यार रखें